नमस्कार, स्वागत है आपका NewsroomPost में। मैं हूं आपके साथ रोशनी सिंह। Bollywoodactor Sushant Singh Rajput के निधन को 45 महीने पूरे हो चुके हैं, लेकिन अब तक इस मामले की गुत्थी सुलझ नहीं पाई है। 14 जून साल 2020 को सुशांत सिंह अपने बांद्रा वाले अपार्टमेंट में मरे हुए पाए गए थे। रिपोर्ट के बाद सामने आई थी कि उनकी मौत की वजह आत्महत्या है, लेकिन इसके बाद सीबीआई जांच बैठाई गई थी, लेकिन अब तक किसी भी नतीजे पर नहीं पहुंची है। अब सुशांत सिंह की बहन ने प्रधानमंत्री मोदी से मदद की गुहार लगाई है। shwetasingh ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर किया है। दरअसल Sushant Singh Rajput की मौत के मामले में उनकी गर्लफ्रेंड रही rheachakraborty पर एफआईआर दर्ज हुई थी। शुरुआत में केस पुलिस के था, जो बाद में सीबीआई को सौंप दिया गया था। उनके परिवार को लंबे वक्त तक इस मामले में अपडेट का इंतजार है, लेकिन अब उनका कहना है कि उन्हें कोई जानकारी नहीं मिली है। Sushant Singh Rajput की बहन shwetasingh ने लंबे वक्त से भाई की मौत के पीछे की सच्चाई जानने का इंतजार कर रही हैं। सोशल मीडिया पर वो लगातार सुशांत को लेकर कुछ ना कुछ चीज़ें शेयर करती रहती हैं, बर्थडे हो या फिर दूसरा मौका। shwetasingh काफ़ी एक्टिव भी रहती हैं, लेकिन 45 महीने पूरे होने के बावजूद कोई अपडेट ना मिलने पर परिवार वाले काफ़ी नाराज़ और परेशान भी हैं। इसी बीच श्वेता ने अब एक वीडियो शेयर किया है और उस पर लिखा है, मैं आपको याद दिलाना चाहती हूँ कि भाई की मौत को 45 महीने पूरे हो चुके हैं, लेकिन अब तक हमारे पास सीबीआई की जांच को लेकर कोई भी अपडेट नहीं है। इस मामले में आपसे दखल देने की रिक्वेस्ट करती हूँ। आगे उन्होंने ये भी कहा कि परिवार के तौर पर हम बस इस केस से जुड़े बहुत सारे सवालों का जवाब ढूंढ रहे हैं जो अब तक हमें नहीं मिले। मैं इसलिए pmmodi का इस मामले में हस्तक्षेप करना चाहती हूं ताकि जांच को लेकर कोई अपडेट मिल जाए। हम ना जानना चाहते हैं कि सीबीआई की जांच इस मामले में कहां तक पहुंची है। 14 जून को आखिर क्या हुआ था, बहुत लोग इस सवाल का जवाब ढूंढ रहे हैं, जिसके मिलने के बाद ही कई दिलों को सुकून मिल जाएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें।